जो परसंटेज है, 200 बात तर 30 काकड़ा है उससे नीचे ही आएंगे। महें पांडे आगे चल रहे हैं, महें नाथ पांडे चौंदौली से लड़ना है, इससे सीधे सीधे गडबंदन की फाइट है, लेकिन थोड़ा सा रूलर एरियास का खुलने दीजिए, जो शेहरी छेत्र है उनका पहले खुलता है, मैंने बैठते ही आप से कहता है, तोड़ा सिन सेक्स राकेट हो गया, ने सन सेक्स तो आगे जा रहा है, गोरखपूर सीध आपकी हाँ से जा रही रही रवी किसन देखिए, तो रभी किशन कितने वोट से आगे थे, आब तो दिखा रहे हैं थे कि 14-15 जो चल रहे हैं, उस्तों कवर करने में कित्रण नाइम लगता है सोरिया कांधी पीछे होई तो इनकी आवाजी गुम हो गए विशाल की, वो एक बड़ी ख़बर है, उनका पीछा होना चाहिए एक वोट से पीछे हो, ये बड़ी ख़बर है, आपकी तो कोई ख़बर ही नहीं आ रही है, देखिए, लोकतंत्र में, जो भी जनादेश आ रह से इन औरही हम्हारी बात हो जाने एक हुलए है, ऑर उस आभा मंदल पर जाती रूपी, जो इनकी घड़बंदन के खिला, जाति रूपी आभा मंदल अस्थावित करने काम भार्द्दनेटा-PARTY ने किया, उस पर सफलता प्राप करने काम, भार्द shaky अज किया, ये दिक रा आप क्या कर लोगा अब जूट का अडंबर हाबी हो गया और आज हमाइस अब यह बात प्रेज जूट का अडंबर हो गया और आज अब तो आपका अधिर कभी कुछ पता नहीं चेल रहा है बहुत बहुत बड़े प्रडाम के अपिक्छा नहीं है लेकिन हम लोग उपस्ति दर्ज किराने जा रहा है यह पुरा बिस्त्वास है ग्राण रिपूर्ट आपके पास अपने अभी बताया था कि राहूल गांदी जी पीछे चल रहे हैं वहाँ पर 2014 के बाद किस तरह से स्मृति इरानी हारने के बाद भी वापस आई और उन्होंने वहाँ पे किस तरह से काम किया राय परहली में सोन्या गांदी का पीछे होने को मतल समझती है कभी किसी राउंड में मुझे तो नहीं आद इतने समय हो गया काम करते हुए कि सोन्या गांदी को पीछे चलने की ब्रेकिंग भी हो जाए इट इस कंप्लीटली सप्राइजिंग आई थिंक हमारे जो वोटर्स हैं वह बहुत प्लिटिकली अवेर हैं अमेठी की जैसे मैं बात कर रही थी तो वहारने के बाद भी जिस तरह से जो कैंडिडेट्स हैं हारने के बाद भी स्वृति इरानी जी वापस आई और पूरे द आपके सामने जी आउट आप 6145 पर बीजेपी आगे तो क्या चला यूपी बीजेपी के तो लहर है यहां पर लहर है और मेरे ख्याल से देखिए मैं यहां पर यांड ब्रेमर को को कोड करना चाहूंगी उन्होंने कहा है कि जो भी जो वेलफेर मेजर जो वेलफेर पॉलिस यहां पर आए हैं उन्होंने टाइम्स मैगजीन में लिखा है तो जिस तरह से मोदी जी ने जो रिफॉर्म को पुशिन किया है वो एक डेवलपिंग कंट्री इंडिया जैसे डेवलपिंग कंट्री के लिए बहुत-बहुत इंपॉर्टेंट है आप देखिए सिधात नगर पर में एक गाउ है वहां पर जाए सब कहते हैं कि स्वच्च भारत इस फेलियर दिस इस फेलियर जब किसी भी स्कीम को अगर हम फेलियर बोलते तो हमें पहले अपने गिरेबान में जाक के देखना चाहिए तो पहले यह पक्षी बाद पर एक पस मेरी एक पॉइंट सुन ल पर जाए और लोगों को मोटिवेट भी किया है तो जितने भी प्रोग्राम सो फॉच्च वोटों से आगे चल रहे हैं अमेठी से बढ़ी पांच हजार ओटों से पीछे जी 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 बड़ी बात होती है and I think कहीं न कहीं BJP जो है इसमें बहुत मायने में सफल हुई है